Hello Friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे से होंगे, मज़े में होंगे। तो आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है baingan ka bharta. बैंगन के भरता बनाने के लिए मैंने बैंगन को microwave में पकाया है। हमें हमेशा डर लगा रहता है कि बैंगन में कीड़ा होगा, तो इसलिए हम उसे पकाने से कतराते हैं और बहुत कम ही baingan ka bharta बनाते हैं। लेकिन इस तरीके से आप baingan ka bharta बेझिझक बना सकते हैं। चलिए हम शुरू करते हैं baingan ka bharta और देखते हैं कि हमें इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। baingan ka bharta बनाने के लिए हमें दो मीडियम साइज़ के गोल बैंगन, तीन मीडियम साइज़ के प्याज और दो छोटे टमाटर और तीन से चार हरी मिर्च चाहिए। सबसे पहले हम बैंगन को अच्छे से वॉश करके उसको छील लेंगे। तो देखिए मैं आपको ये छील रही हूँ, छीलते हुए दिखा रही हूँ। इसे आप आसानी से छील सकते हैं। तो देखिए ये मैंने ये बैंगन को छील लिया है। इसी तरह से हम दूसरे बैंगन को भी छील लेंगे। तो जब हमारा बैंगन अच्छे से छिल जाए तो हम उसे एक बार फिर से पानी से हल्के वॉश कर लेंगे और उसके बाद हम इसके बड़े-बड़े साइजेस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसे कट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे microwave करेंगे। तो देखिए मैंने इन्हें microwave में रख दिया है और अब हम इसे कम से कम पाँच से साढ़े पाँच मिनट के लिए चला लेंगे। आप इसे एक बार पाँच मिनट के बाद चेक कर लें, अगर उसमें आपको लगे, क्योंकि बैंगन अलग-अलग होते हैं, कोई बैंगन जल्दी पक जाता है, तो आप इसे एक बार पाँच मिनट के बाद चेक कर लें। तो मैंने इसे दो मिनट और रखा था क्योंकि ये पका नहीं था। तो उसके बाद हम इसे मैशर से मैश कर लेंगे। तो देखिए हमारे बैंगन अच्छे से मैश हो चुके हैं। तो बैंगन को मैश करने के बाद हम एक पैन में ऑयल को डालेंगे। मुझे चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल को डालना है। इसके बाद मैंने इसमें कोरिएंडर सीड्स को ऐड किया है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। जब हमारा कोरिएंडर सीड अच्छे से क्रैकल हुआ तो उसके बाद मैंने उसमें प्याज को ऐड कर दिया है। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप इसे मीडियम आंच पर ही पकाएं। तेज़ आंच पर ये जल्दी जल जाएंगे लेकिन अच्छे से पकेंगे नहीं। इन्हें हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन, डार्क ब्राउन करना है, तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, पर जो टेस्ट आएगा वो अमेजिंग आएगा।
तो देखिए हमारे जो प्याज हैं वो लगभग गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इसे बस हमें थोड़ा सा ही और पकाना है। तो जब हमारे प्याज इतने गोल्डन ब्राउन हो जाए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस पॉइंट पर आप इनमें टमाटर और हरी मिर्च जो हमने काट कर रख ली थी उसे भी ऐड कर दिया है। इसके बाद हम इसमें नमक और लाल मिर्च को ऐड कर लेंगे। इसमें हमने हल्दी का इस्तेमाल नहीं करना है और नमक और लाल मिर्च को आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखना है। उसके बाद हमें टमाटर को भी अच्छे से चम्मच से प्रेस करते हुए इसका एक पेस्ट बना लेना है ताकि ये अच्छे से मैश हो जाए हमारे प्याज में। तो इसे चम्मच से आप दबाते रहें ताकि वो अच्छे से प्रेस होकर मैश हो जाए। तो इसमें भी आपको थोड़ा टाइम लगेगा। तो जब हमारे टमाटर अच्छे से मैश हो जाए तो हम उसमें जो भरता हमने बैंगन का तैयार करके रखा था उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इसको भी आप अच्छे से चलाते रहें, अच्छे से मिक्स करते रहें चम्मच से दबा दबा कर। इसमें देखिए कितना अच्छा हमारा कलर आ रहा है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। आपको भी मन कर रहा होगा कि आप इसे अभी बनाएं और खाएं। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लग रही है ये मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो आप इसे ट्राई ज़रूर करें। तो देखिए हमारा भरता तब तैयार होता है जब इसमें से ऑयल सेपरेट हो जाए। तो हमारा ऑयल जो है भरते से वो सेपरेट आउट हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे रोटी के साथ सर्व करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले videos आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलती हूं मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। बाय।